Hello friends, welcome to Roopa's kitchen. आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ मूंग दाल का चीला। मूंग दाल का चीला बनाने के लिए मैंने मूंग दाल को overnight soak करके पीस करके रेडी कर लिया है इस तरह से। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कटे हुए हरे मिर्च और थोड़े से प्याज। आप चाहे तो इसमें धनिया पत्ता और टमाटर भी ऐड कर सकते हैं। इन्हें ऐड करने के बाद हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जितना अच्छा मिक्स करेंगे उतना अच्छा हमारा चीला बनकर रेडी होगा। मूंग दाल में बहुत ही कम कैलोरी होता है तो ये वेट लॉस के लिए बहुत ही बेस्ट है। आप इसे breakfast और अगर वेट लॉस करना चाह रहे हैं तो इसे डिनर में भी ज़रूर लीजिए। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा नमक। वैसे तो मैं इसमें हमेशा वाइट सॉल्ट ही ऐड करती हूँ, पर अगर आप वेट लॉस के पर्पज़ से इसे बना रहे हैं तो आप पिंक सॉल्ट इसमें ऐड करें। यहाँ पर मैंने हल्दी और नमक दोनों ही मैंने वन टीस्पून ऐड किया है। सॉल्ट थोड़ा सा ज़्यादा ऐड किया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं जितना आपको पसंद हो। वापस से एक बार सारे इंग्रेडिएंट्स को बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि हल्दी और नमक जो है वो भी इसमें अच्छी तरह से घुल जाए। अब मैं इसमें थोड़ा सा टैंगी टेस्ट लाने के लिए हाफ़ लेमन ऐड करूँगी। लेमन से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, हल्का सा खट्टा बहुत ही अच्छा लगता है। अगर लेमन अवेलेबल ना हो तो आप इसमें आमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। चीला का बैटर बनाते वक्त आपको ख़ास ध्यान रखना है, जो आपका बैटर है वो बहुत पतला और बहुत थिक नहीं होना चाहिए। बिल्कुल इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए जैसा मैंने बनाया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा वाइट तिल। अगर आपके पास अवेलेबल ना हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने गैस ऑन करके तवे को रख दिया है अच्छी तरह से गर्म होने के लिए। जैसे ही तवा अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा, पूरे तवे में हम ऑयल को अच्छी तरह से स्प्रेड कर लेंगे। अब ये बैटर को हम थोड़ा सा ऐड करेंगे और जिस तरह आप डोसे को फैलाते हैं ना तवे पर, बिल्कुल हल्के हाथ से आपको सेम प्रोसेस फॉलो करना है। यहाँ पर बैटर को हमने बहुत अच्छी तरह से स्प्रेड कर दिया है। अब हम इसमें थोड़े से तिल के सीड ऐड करेंगे ऊपर से। चीला बनाते वक्त आप एक चीज़ का खास ध्यान रखें, जब तक एक तरफ से बहुत अच्छी तरह से ना पक जाए आप इसे ना पलटे। अगर आप बीच में पलटेंगे तो आपका चीला पूरा टूट सकता है। तो इसे बनाते वक्त थोड़ा पेशेंस रखना बहुत ज़रूरी है। इस तरह का स्पैचुला मैं यूज़ कर रही हूँ इसे पलटने के लिए, इससे बहुत ही ईजिली चीला पलट जाता है। और आप देख सकते हैं ये पकने के बाद कितना ईजिली निकल जा रहा है। बस अब मैं इसे उठाकर पलट दूँगी। और आप देख सकते हैं ये कितना खूबसूरत कलर आया है, बिल्कुल गोल्डन सा। दूसरे तरफ से भी हम इसे बहुत अच्छी तरह से पका लेंगे। यहाँ पर ऑयल मैं बहुत कम यूज़ कर रही हूँ, बहुत लेस ऑयल यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि हम बना रहे हैं वेट लॉस चीला। यहाँ पर हमारा एक चीला बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है और दूसरे चीले में भी हम सेम प्रोसेस फॉलो करते हुए बना रहे हैं।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आज की एक क्विक सी और इजी सी रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आप देख सकते हैं इस चीला के भी ऊपर से पूरा गोल्डन सा कितना प्यारा सा लग रहा है। ये बहुत ही अच्छा पककर रेडी हो चुका है। अब हम इसे सर्व कर लेंगे एक सर्विंग प्लेट में। आप इसे धनिया पत्ते, टमाटर की चटनी या फिर इमली सॉस या फिर टमाटो सॉस के साथ खा सकते हैं। मैं फ़िलहाल इसे इमली सॉस के साथ सर्व कर रही हूँ। आज की ये इजी सी रेसिपी आपको अगर पसंद आई हो तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। Thanks for watching.